दोस्तों, आज के तारीख में इन्फिनिक्स बहुत ही बढ़िया काम कर रहा है। इनफैक्ट इन्फिनिक्स ने Xiaomi को रिप्लेस कर दिया है बजट सेगमेंट में as well as mid premium segment में। ये जो नया स्मार्टफोन इन्फिनिक्स ने लॉन्च किया है, Infinix Note forty Pro five G, ये एक अमेजिंग स्मार्टफोन है जिसमें इंडिया का पहला dedicated power management chip use किया गया है। इस चिप का नाम है इन्फिनिक्स चीता एक्स वन। अब ये जो चिप है ये इन्फिनिक्स ने इन हाउस में डेवलप किया हुआ है, मतलब कि खुद के रिसर्च और डेवलपमेंट से ये बनाया हुआ है। अब ये जो फ़ोन है इसकी यूनिक चीज़ क्या है मैं आपको बता देता हूँ। एक तो प्राइसिंग बहुत ही बढ़िया है, नाइनटीन ट्रिपल नाइन, लेकिन ये जो प्राइसिंग है ये ऑफर्स के साथ में है। अब ये जो स्मार्टफोन है इसमें इन्फिनिक्स ने कुछ ऐसे फीचर्स दिया हुआ है जो कि आमतौर पे आपको ये जो आईफोन्स है इस पर मिलता है। मतलब कि यहाँ पर जो आईफोन पर मैग्नेटिक मैगसेफ फीचर है, फॉर एग्जांपल अगर आपके पास ये मैग्नेटिक पावर बैंक है, इसे आप यहाँ पर इस प्रकार से चिपका सकते हैं। तो ये जो फंक्शनैलिटी है ये इस फ़ोन में भी दिया हुआ है। इनफैक्ट ये देखिए, ये छोटा सा डिवाइस आप देख रहे हैं, ये भी एक पावर बैंक है जो कि इन्फिनिक्स ने लॉन्च किया हुआ है और ये मैग्नेटिक है। अगर आपके पास आईफोन है तो उसके ऊपर भी आप इसे ये देखिए इस प्रकार से चिपका सकते हैं। इसकी खासियत ये है कि ये बहुत ही पतला है और काफ़ी हैंडी भी है। एंड ऑफ कोर्स ये वायरलेस चार्जर ये भी मैग्नेटिक है, ये यहाँ पर इस प्रकार से चिपक जाता है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग स्मार्टफोन है इन्फिनिक्स का और ये आपको नाइनटीन ट्रिपल नाइन में मिल सकता है विथ ऑफर्स। वैसे इसका परफॉर्मेंस कैसा है, बॉक्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है और ऑफर्स क्या है, ये सारी चीज़ें आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, इसलिए देखते रहिए। जितना इंटरेस्टिंग स्मार्टफोन है उतना ही इंटरेस्टिंग इसकी बॉक्स पैकिंग है। टेक चार्ज इन्फिनिक्स का ये नया स्मार्टफोन है और बॉक्स खोलते ही ये देखिए यहाँ पर India's first dedicated power management technology और इसमें इन्फिनिक्स का X one Cheetah chipset use किया गया है। और यहाँ पे देखिए twenty watt wireless mag charging support के साथ में हंड्रेड what fast charging और वायरलेस रिवर्स चार्जिंग सपोर्ट के साथ में भी आता है। इसे मैं खोल देता हूँ और अंदर देख सकते हैं कि तीन बॉक्सेज हैं। ये है मैग पैड, ये है मैग पावर और यहाँ पर ये छोटा सा बुकलेट है जहाँ पर ये देखिए फर्स्ट इन सेगमेंट टेक्नोलॉजी इसमें जो यूज़ किया गया है उसके बारे में जानकारी दिया हुआ है। एक तो है ये Infinix X one Cheetah chipset, twenty watt wireless charging, India का पहला वायरलेस मैग चार्जर सोल्यूशन, इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा, और इंडिया का fastest hundred watt wired charging support के साथ में। ये है handset Infinix Note forty Pro five G. वैसे फोर्टी प्रो प्लस वेरिएंट भी अवेलेबल है। तो चलिए ये तीनों बॉक्सेस की अनबॉक्सिंग करते हैं। सबसे पहले ये देखिए, ये है मैग पैड, ये वायरलेस मैग्नेटिक चार्जर है। डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है। ये फिफ्टीन what का magnetic wireless fast charging pad है और बॉक्स के अंदर एक यूजर मैनुअल मिलने वाला है। उसके अलावा ये देखिए, ये है छोटा सा मैग्नेटिक चार्जिंग पैड, थोड़ा सा इसका वेट है और ये चिपकता है। यहाँ पे देखिए टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है। तो जो चार्जर है केबल के साथ में आपको यहाँ पर कनेक्ट करना है, उसके बाद में आप जो डिवाइस है, मतलब कि ये जो हैंडसेट है, इसे चार्ज कर पाएंगे वायरलेसली। और इसके अलावा ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग डिवाइस है, ये है mag power wireless charger plus portable battery, basically power bank है, three thousand M A H capacity के साथ में आता है।
और एक्चुअली बहुत ही कॉम्पैक्ट सा डिवाइस है और बहुत ही इंटरेस्टिंग डिवाइस है। मुझे ये काफ़ी पसंद आया। मुझे लगता है कि आप में से काफ़ी लोग इसे ख़रीदने वाले हैं अलग से, चाहे आप इसे ख़रीदें या ना ख़रीदें, लेकिन ये डेफिनेटली काफ़ी लोगों को इंटरेस्ट करने वाला है, खास करके आईफोन यूज़र्स को। और मुझे लगता है कि इन्फिनिक्स को ये अलग से भी बेचना चाहिए। तो ये देखिए, ये है छोटा सा पावर बैंक, यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है, टाइप सी पोर्ट है और इंडिकेटर्स हैं, प्लस ये मैग्नेटिक है। तो ये जो दोनों वायरलेस चार्जिंग टेक्नोलॉजी है इसे मैं साइड में रखता हूँ और इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये देखिए, ये है Infinix Note forty Pro five G का बॉक्स पैक। एक तो इसका प्राइसिंग बहुत ही बढ़िया है, नाइनटीन ट्रिपल नाइन ऑफर्स के साथ में। इसमें एन एफ सी है, sound by J B L, two fifty six G B storage space और एट प्लस एट मतलब कि total sixteen G B RAM, eight G B इसमें वर्चुअल रैम है, फोर्टी फाइव what का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आता है, मेड इन इंडिया और वारंटी इन इंडिया। और की स्पेसिफिकेशंस यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। ये जो बॉक्स है इसे ऑलरेडी मैंने खोल दिया है, हैंडसेट जो है इसे यूज़ करना शुरू कर दिया है। बॉक्स में आपको ये हैंडसेट इस प्रकार से मिलने वाला है। इसके ऊपर जो की फीचर्स है उसके बारे में जानकारी दिया हुआ है। ये three D curved one twenty hertz ten bit AMOLED display के साथ में आता है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन इस पर दिया हुआ है और ऐसा दिखता है। काफ़ी इंटरेस्टिंग डिज़ाइन है, फिनिशिंग भी इसकी काफ़ी अमेजिंग है। इसके अलावा बॉक्स में आपको पैंतालीस वाट का अडेप्टर मिलता है जो कि बॉक्स में दिया हुआ है। ये स्क्रीन गार्ड भी दिया हुआ है, प्लस इनके अलावा सिम ट्रे इजेक्टर पिन, ये है कुछ बुकलेट्स, ये है इन्फिनिक्स का नोट फोर्टी सीरीज़ का स्टिकर, ये है डेटा केबल और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ये है मैग्नेटिक चार्जिंग केस। अभी जो केस है इसके ऊपर ही ये जो एक्सेसरीज है मैग्नेटिक वाले ये चिपकते हैं। ये देखिए, वैसे ये जो हैंडसेट है इसके ऊपर ये नहीं चिपकने वाला है, देखिए स्लाइड हो रहा है। वैसे ये जो हैंडसेट है ये वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आता है। अगर आपने इसे इस प्रकार से रखा हुआ है और यहाँ पर चार्जिंग रखा हुआ है, या फिर ये जो पावर बैंक है जो कि मैग्नेटिक है वायरलेस चार्जिंग करता है, अगर आपने यहाँ पर इस प्रकार से रखा हुआ है, वैसे ये स्लाइड होने वाला है, लेकिन अगर आपने इसे पकड़ के रखा है तो भी ये जो हैंडसेट है ये चार्ज होने वाला है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जो हैंडसेट के ऊपर ये जो वायरलेस चार्जिंग डिवाइसेस है ये चिपक जाए तो उसके लिए आपको ये जो मैग्नेटिक केस है ये यूज़ करना पड़ेगा। ये देखिए, जो लुक एंड फील है ज़्यादा चेंज नहीं करता है और अच्छा सा प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करने वाला है। प्लस जो कैपेबिलिटी है ये देखिए ये भी आ जाती है। तो ये जो पावर बैंक है ये इतना छोटा है, इतना स्लिम है कि ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। ऑफकोर्स जो हैंडसेट है थोड़ा सा हैवी हो जाता है, थोड़ा सा डायमेंशंस यहाँ पर चेंज हो जाता है, लेकिन काफ़ी कंफर्टेबल है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये जो चीज़ है आप में से काफ़ी लोगों को पसंद आने वाली है और ख़ास करके जो एप्पल के यूज़र्स है या फिर जो एंड्रॉयड यूज़र्स है जिनके पास ऐसा हैंडसेट है जो कि वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आता है, वो डेफिनेटली इसे खरीदना चाहेंगे। मैंने यहाँ पर इसका जो सिम ट्रे है इसे इजेक्ट कर लिया है। यहाँ पे देखिए आप दो सिम यूज़ कर सकते हैं, नैनो सिम्स। इसमें माइक्रो एस डी कार्ड का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। वैसे भी ये two fifty six G B storage space के साथ में आता है, प्लेंटी ऑफ स्टोरेज स्पेस। चलिए सबसे पहले बात करते हैं ये जो मैग पैड है जिसे यूज़ करके आप वायरलेसली इस स्मार्टफोन को चार्ज कर पाएंगे, और ये जो मैग पावर है इसे यूज़ करके भी आप ये जो इन्फिनिक्स का नया स्मार्टफोन है इसे चार्ज कर पाएंगे। ये देखिए इसने अब चार्ज करना शुरू कर दिया है। एंड पीछे आप देख सकते हैं हेलो इफेक्ट भी दिया हुआ है। काफ़ी इंटरेस्टिंग स्मार्टफोन है और ये आपको बहुत ही बढ़िया प्राइसिंग में मिल रहा है। तो ये जो चीज़ है Magnetic Charging, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है, देखिए ऑन the move इसके साथ में आप इसे यूज़ कर पाएंगे और वायरलेसली अगर आपको चार्ज करना है तो ये ऑप्शन भी दिया हुआ है। अब ये जो फीचर है आमतौर पे आपको जो प्रीमियम लेवल के स्मार्टफोन्स है जैसे कि एप्पल के आईफोन्स, इस पर मिलता है, तो ये फंक्शनलिटी इसमें दिया हुआ है। लेकिन थोड़ा सा चेंजेस है। एप्पल का जो ये फ़ोन है इसके अंदर ही, अब इसके ऊपर मैंने ये केस लगाया हुआ है, लेकिन ये जो केस है अगर मैं निकाल दूँ तो इसके अंदर ही मैग्नेटिक फीचर है, मतलब कि अंदर में भी एक मेटल कॉइल है जो कि ये जो मैग्नेट है जब आप यहाँ पर प्लेस करते हैं तो ये देखिए ये इस प्रकार से चिपक जाता है। अब इस चक्कर में ऐसा होता है कि जो हैंडसेट है इसका वेट भी बढ़ जाता है। तो ये सब अवॉइड करने के लिए इन्फिनिक्स ने क्या किया है कि जो केस है, क्योंकि आमतौर पे इंडिया में जो यूज़र्स हैं जब कभी कोई स्मार्टफोन खरीदते हैं, चाहे वो आईफोन हो या फिर कोई भी फ़ोन हो, उसके ऊपर केस ज़रूर लगाते हैं। तो इन्फिनिक्स ने क्या किया है, बहुत ही क्लेवर डिज़ाइन है एक्चुअली। ये जो केस है इसके अंदर ही एक तरह से मैग्नेटिक ऑप्शन दिया हुआ है, मतलब कि इसके अंदर एक मेटल है और जब आप मैग्नेट को इसके पास लेके आएंगे तो ये चिपक जाएगा। ये देखिए इस प्रकार से। और ऑफ कोर्स ये जो हैंडसेट है ये Magnetic Charging सपोर्ट करता है। वैसे बिना केस के भी चार्ज होगा लेकिन चिपकेगा नहीं, ये देखिए। और यहाँ पर केस के साथ में ये ये देखिए चिपक जाएगा। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग और क्लेवर डिज़ाइन के साथ में इन्फिनिक्स ने ये फ़ोन लॉन्च किया है। एंड प्राइसिंग जैसा कि मैंने कहा और बार बार कहूँगा बहुत ही अट्रैक्टिव है। प्लस ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा, ये देखिए ये इस प्रकार से चिपक जाता है और इसमें वैसे तो बैटरी कम है लेकिन काफ़ी सिचुएशंस में ये काम में आ सकता है। और जब ये चार्ज होता है तो यहाँ पे देखिए एनिमेशन आपको मिलता है। इनफैक्ट ये जो हेलो इफेक्ट है इसे आप बहुत सारी जगह पर यूज़ कर पाएंगे। ये भी एक यूनिक फीचर है, लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये Magnetic Charging capabilities, MagSafe या मैग पावर कह लीजिए इसे। अब यहाँ पर इसे यूज़ करने के लिए टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है, आपको पावर देना है और फिर आप चार्ज कर पाएंगे। तो इसमें जो Cheetah X one chipset use किया गया है, ये जो चिप है ये पावर मैनेजमेंट को ऑप्टिमाइज़ करता है, परफॉर्मेंस काफ़ी हद तक ये इम्प्रूव करता है और जो बैटरी लाइफ है इसे भी काफ़ी हद तक इम्प्रूव करता है। बहुत सारे सेफ्टी प्रोटेक्शन के साथ में आता है। और इस हैंडसेट में एक और यूनिक फीचर दिया हुआ है, खास करके अगर आप गेम्स खेल रहे हैं उस दौरान अगर आप इस हैंडसेट को चार्ज भी कर रहे हैं तो उस समय जो बैटरी है ये चार्ज नहीं होगा, बल्कि जो पावर है केबल से जो आ रहा है वो डायरेक्टली हैंडसेट को मिलेगा और बैटरी चार्ज नहीं होगी और बैटरी यूज़ भी नहीं होगी, क्योंकि पावर डायरेक्टली आपको जो अडेप्टर आपने कनेक्ट किया हुआ है उसके ज़रिए आ रहा है। तो इससे जो बैटरी लाइफ है ये काफ़ी हद तक इंप्रूव हो जाता है। खास करके ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है उन लोगों के लिए जो अक्सर पावर कॉर्ड को कनेक्ट करते हैं और फ़ोन को यूज़ करते हैं। इसमें तीन चार्जिंग मोड दिया हुआ है, हाइपर चार्ज, स्मार्ट चार्ज और low temperature charge. Extreme cold condition में भी ये जो हैंडसेट है ये एफिशिएंट है और ये स्मार्ट ओवरनाइट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आता है। मतलब ये कि रात के समय अगर आपने चार्जिंग पे इसे रख दिया है, अस्सी परसेंट चार्ज होने के बाद जो चार्जिंग है ये रुक जाएगा और जब आप उठेंगे सुबह तो उसके कुछ घंटे पहले जो चार्जिंग है ये फिर से शुरू हो जाएगा, ताकि जब आप उठ जाएं तो ये जो हैंडसेट है फुली चार्ज हो जाएगा। इसमें जो टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया है उसके बेसिस पर इन्फिनिक्स ये क्लेम कर रहा है कि जो बैटरी लाइफ है ये तकरीबन थ्री टू फोर इयर्स तक चल सकता है। ये देखिए यहाँ पे जो एक्टिव हेलो लाइटिंग इफेक्ट्स है, यहाँ पर इसे आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पर पीछे की तरफ देख सकते हैं कि जो लाइटिंग इफेक्ट्स है ये किस प्रकार का दिखने वाला है। तो बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है और आप बैक साइड पर देख पा रहे हैं कि किस प्रकार से ये काम कर रहा है। तो ये भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर है जो कि इस प्राइस में आपको मिल रहा है। इसका जो डिस्प्ले है ये Corning Gorilla Glass five protection के साथ में आता है। इस पर एमोलेड डिस्प्ले यूज़ किया गया है। Ten bit colour depth support के साथ में आता है। One thousand three hundred nits brightness, one twenty hertz refresh rate, full H D plus resolution, T U V Rheinland low blue light certification के साथ में, और डिस्प्ले का साइज़ है six point seven eight inches. Display की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, plus sound by J B L and ये जो हैंडसेट है ये डुअल स्पीकर्स के साथ में आता है, मतलब कि एंटरटेनमेंट के हिसाब से भी ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। धूप में भी जो डिस्प्ले है काफ़ी बढ़िया तरीके से विजिबल है। अगर आप ज़्यादा वीडियोस देखते हैं तो उसके लिए ये परफेक्ट ऑप्शन रहेगा। देखिए डिज़ाइन की अगर बात करें तो पीछे लेदर टाइप टेक्सचर दिया हुआ है, प्लस ये कर्व डिस्प्ले है, पीछे भी कर्व्ड है एंड जो डिस्प्ले है ये भी कर्व्ड है। एक बहुत ही अमेजिंग फील आपको मिलता है। और ये जो केस है, केस लगाने के बाद भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये जो हैंडसेट है इसका जो वेट है या फिर जो डायमेंशंस है या फिर जो हैंड फील है वो चेंज हो गया है। इनफैक्ट काफ़ी बढ़िया फील मिलता है केस के साथ में एंड विदाउट केस भी अमेजिंग है। और ख़ास करके जो लेदर फिनिशिंग है ये अमेजिंग लगता है हाथों में। वैसे ये तीन कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है। रियर साइड पर one zero eight megapixel, O I S, two megapixel और टू मेगापिक्सल कॉम्बिनेशन यूज़ किया गया है। और जो फ्रंट कैमरा है ये थर्टी टू मेगापिक्सल का है। तो ये है कैमरे का इंटरफेस। फोटो मोड में आपको वन एक्स का ऑप्शन मिलता है। अगर आपको वन ज़ीरो एट मेगापिक्सल में शूट करना है तो ये देखिए ये ऑप्शन दिया हुआ है और ए आई का ऑप्शन दिया हुआ है एनहांसमेंट्स के लिए। फिल्टर के भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं और पोर्ट्रेट मोड है। बाय डिफ़ॉल्ट इस पर ध्यान दीजिए, जो एफ है ज़्यादा होगा तो आपको जो बैकग्राउंड ब्लरिंग है वो नहीं मिलने वाला है, इसलिए समवेयर अराउंड टू या फिर फोर के आसपास रखिए। ये देखिए वीडियो मोड है, आप maximum two K at fifty F P S में वीडियोस रिकॉर्ड कर पाएंगे। और वीडियो में आपको ये स्टेबिलिटी का ऑप्शन मिलता है, अल्ट्रा स्टेडी मोड, लेकिन ये ten eighty P at thirty F P S में वीडियोज़ रिकॉर्ड करने वाला है। और एक और ऑप्शन दिया हुआ है अल्टीमेट वीडियो एनहांसमेंट, लेकिन इसमें जो स्टेबिलिटी है ये ऑफ हो जाता है। अब डिपेंड करता है आपको कौन सा ऑप्शन यूज़ करना है। फिल्म मोड दिया हुआ है जो कि एस्पेक्ट रेशियो को चेंज करता है, प्लस ये देखिए ये सारे एक तरह से थीम्स अवेलेबल है, इन्हें आपको फॉलो करना है। शॉर्ट फॉर्मेट्स के लिए ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। सुपर नाइट मोड दिया हुआ है लो लाइट फोटोग्राफी के लिए, और ये है अन्य ऑप्शंस जिसमें स्काई शॉप का भी ऑप्शन दिया हुआ है। जो स्काई शॉप है उसे यूज़ करके आप ये देखिए इस प्रकार के क्रिएटिव शॉट्स शूट कर पाएंगे। ये बेसिकली जो स्काई है उसे रिप्लेस करता है। तो इसकी जो कैमरा क्वालिटी है ये average to above average category की है।
सोशल नेटवर्क्स पर शेयर करने के लिए काफ़ी अच्छा है। जो पोर्ट्रेट शॉट्स है ये काफ़ी अच्छे आ जाते हैं। ये देखिए, ये कुछ और पोर्ट्रेट शॉट्स हैं, इसमें आपको थोड़ा सा जूम इन का ऑप्शन मिलता है। ये जो एंगल है मैंने चेंज करके शूट किया हुआ है। अगेन आपका जो फोटोग्राफी स्किल है उस पर भी डिपेंड करता है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं ये डायरेक्ट सनलाइट में फ़ोटो शूट करते हैं और फिर कंप्लेन करते हैं। तो एंगल चेंज कीजिए, आपको अच्छा आउटपुट मिल जाएगा। तो जैसा कि मैंने कहा, जो कैमरा क्वालिटी है ये average to above average category की है। वैसे आज की तारीख में ज़्यादा करके जो स्मार्टफोन्स है काफ़ी बढ़िया फ़ोटोज़ शूट करते हैं और ये भी काफ़ी बढ़िया काम कर रहा है। ये कुछ और शॉट्स है, रैंडम शॉट्स, और ये है लॉन्ग शॉट्स, ये है मेरा सेल्फी शॉट, ये है night shot, low light shot, not bad. और ये मैंने फाइव एक्स जूम से शूट किया हुआ है। ये ओ एस के साथ में आता है और ये देखिए, ये है सैम्पल वीडियो जो कि मैंने इसी स्मार्टफोन के साथ में शूट किया हुआ है। अब स्टेबिलिटी है लेकिन स्किल्स भी होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब ये जो हैंडसेट है ये इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ में आता है। इसमें डुअल बैंड वाईफाई है, फाइव जी सपोर्ट के साथ में आता है। आप जियो सिम एज वेल एज जो एयरटेल का सिम है उसे इसमें यूज़ कर पाएंगे फाइव जी नेटवर्क्स के साथ में। और ये एक्स ओ एस फोर्टीन रन कर रहा है जो कि एक तरह से काफ़ी हद तक क्लीन सिस्टम है। एंड्रॉयड फोर्टीन पर बेस्ड है। इसे दो मेजर एंड्रॉयड अपग्रेड मिलने वाला है, प्लस थ्री इयर्स का सिक्योरिटी अपडेट्स मिलता रहेगा। इस हैंडसेट में MediaTek Dimensity seventy twenty processor use किया गया है। और ये देखिए, ये है एंटूटू बेंचमार्क स्कोर जो कि मुझे मिला हुआ है फोर लाख एटी थाउजेंड के आसपास, जो कि अच्छा है। इनफैक्ट जितने भी स्मार्टफोन्स पर आपको फोर लाख के ऊपर का स्कोर मिलता है उसके ऊपर आप गेम्स खेल पाएंगे। इतना स्मूथ एक्सपीरियंस तो नहीं होगा लेकिन काफ़ी हद तक गेम्स आप खेल पाएंगे। चलिए टेस्ट करते हैं। तो ये देखिए, मैं वर्ल्ड वॉर टू गेम इस पर खेल रहा हूँ और एक तो एमोलेड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस देती है, प्लस डुअल स्पीकर्स, ऊपर से जो गेमिंग एक्सपीरियंस है ये भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी स्मूथली चल रहा है। ये जो हैंडसेट है काफ़ी हद तक बढ़िया तरीके से ऑप्टिमाइज्ड है और ये ज़्यादा हीटअप भी नहीं होता है। अन्य स्पेसिफिकेशंस की अगर बात करें तो इसमें five thousand एम ए एच की बैटरी है, e compass, light sensor, fingerprint proximity sensor, gyro, S A R sensor और इंफ्रारेड सेंसर इसमें दिया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, ये I R blaster के साथ में भी आता है और इसमें एन एफ सी भी दिया हुआ है। मतलब कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप इमेजिन नहीं कर सकते हैं कि इन्फिनिक्स इस प्राइस में देने वाला है, वो सारी चीज़ें आपको इसमें मिलने वाली है। एक और वेरिएंट अवेलेबल है नोट फोर्टी प्रो प्लस, जिसमें four thousand six hundred M A H की बैटरी है और ये ज़्यादा रैम के साथ में आता है। वैसे उसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। मुझे लगता है कि ज़्यादा करके लोग जो हैं ये Note forty Pro five G खरीदने वाले हैं, मोर देन सफिशिएंट है। इसमें एट जी बी रैम है और two fifty six G B storage space के साथ में आता है। दोस्तों आज की तारीख में बहुत सारे जो ब्रांड्स हैं ये ज़्यादा रैम और रोम दे रहे हैं और ऑफकोर्स जो रैम एक्सपेंशन टेक्नोलॉजी है या फिर रैम बूस्टर कह लीजिए या फिर वर्चुअल रैम कह लीजिए, उसे यूज़ करके आप डबल the RAM कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ है, जो मिनिमम जो एक्चुअल रैम है उसकी जो कैपेसिटी है काफ़ी हद तक ये बढ़ चुकी है और जो स्टोरेज स्पेस है इसकी जो कैपेसिटी है ये भी काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है। और इसका फ़ायदा ये है कि जब कभी आप कोई फ़ोन ख़रीदते हैं तो आप देखेंगे कि एक साल या दो साल के ऊपर होने के बावजूद भी जो हैंडसेट है ये आपको काफ़ी बढ़िया स्मूथ परफॉर्मेंस दे रहा है। क्योंकि पहले रैम और रोम कम आते थे तो वो जब फिल हो जाता था एक साल या दो साल के बाद तो जो हैंडसेट है उसका परफॉर्मेंस काफ़ी हद तक वो कम हो जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होता है। और ये एक्चुअली एक बहुत बड़ा रीज़न है कि जो लोग हैं ये इतना जल्दी फ़ोन्स को चेंज नहीं कर रहे हैं। तो कह सकते हैं कि ये जो फ़ोन्स हैं ये लॉन्ग लास्टिंग बन गए हैं। तो जो Infinix Note forty Pro five G है इसका जो नेट इफेक्टिव प्राइसिंग है ये है nineteen thousand nine hundred and ninety nine rupees offers के साथ में। और अगर आप प्री बुकिंग करते हैं तो आपको ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये मिल सकता है। तो जो प्री ऑर्डर बेनिफिट है उसके तहत जो यूज़र है उसे मैग केस और मैग पावर मिल सकता है worth rupees four thousand nine hundred and ninety nine rupees. ये लिमिटेड पीरियड के लिए है। अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।